Hello Everyone, मैं हूं ishita sane, welcome back to my channel. आज हम लोग आए Barbeque Nation में। ये है Virar West बिग बाज़ार पे थर्ड फ्लोर पे है। तो नीचे यहाँ पे पार्किंग भी अवेलेबल है, आप यहाँ पे आराम से पार्किंग करके ऊपर थर्ड फ्लोर पे है Barbeque Nation, वहाँ पे जा सकते हैं। लिफ्ट अवेलेबल है, कोई टेंशन नहीं। तो चलिए आज चलते हैं अंदर, देखते हैं आज हम लोग का गेट टुगेदर कैसे होता है, क्या क्या ऑप्शन है हम लोग को, कैसे हम लोग एंजॉय करते हैं। तो ये हम लोग पहुँच गए Barbeque Nation. आपका यहाँ पे टेम्परेचर चेक करके, हैंड सैनिटाइज करके आपको अंदर अलाउड है। अगर आपने पहले से ही Barbeque Nation के ऐप से बुकिंग किया है, जैसे हम लोग ने किया है, अपना टेबल रिजर्व कर दिया होगा, तो आपको वेटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप डायरेक्टली अपने टेबल पे जा सकते हैं। बट इन केस अगर आपने बुकिंग नहीं किया है और जैसे आपको दिख रहा है सारे टेबल्स पैक है, अगर ऐसा पैक हो जाएगा तो आपको ऑब्वियसली वेटिंग पे वेट करना पड़ेगा। उससे अच्छा इसको इग्नोर करने के लिए आप ऐप से बुकिंग करा लीजिए। और सामने तो पूरा टेबल सब बुक हो गया था, तो हम लोग को इस तरफ का टेबल मिल गया था। तो फर्स्ट टेबल पे ही हम लोग बैठे थे और बाकी के सारे टेबल्स एम्प्टी थे, लेकिन धीरे धीरे करते करते सब टेबल्स पैक हो गए। तो प्लीज़ पहले ही अपना ऐप से बुकिंग करा लीजिए ताकि आपको वेटिंग ना करना पड़े। अब देखते हैं यहाँ क्या क्या मिलेगा आज एंजॉय करने के लिए। तो ये था पूरा कुल्फ़ी काउंटर, बहुत सारे ऑप्शन है कुल्फ़ी में, अगर आपको कुल्फ़ी पसंद है तो। पीछे का ये डेकोरेशन किया था, बहुत सुंदर ही डेकोरेट किया था। उसके बाजू में ही है पास्ता काउंटर, जहाँ पे आपको फ्रेश पास्ता बना के मिलेगा, पानी पूरी मिलेगा। ये डेजर्ट काउंटर है, यहाँ पे ये देखिए फिरनी है, फिरनी अवेलेबल था, स्ट्रॉबेरी मूस था जो बच्चों को बहुत पसंद आ रहा था, बहुत अट्रैक्टिव दिख रहा था, टेस्ट भी बहुत अच्छा था मूस का। और ये है चॉकलेट ब्राउनी, इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा था। इसके बाजू में है पेस्ट्री, ये भी बहुत ही टेस्टी था, एकदम सॉफ्ट टेक्सचर था, इतना अच्छा लगा हम लोग को, बहुत अच्छा पसंद आया। और ये है लेमन चीज़ केक, बहुत टेस्टी था। फ्रेश वाटरमेलन, अगर आपको पसंद है वाटरमेलन तो आप खा सकते हो। और ये है ice cream, vanilla ice cream available है, स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम है। उसके बाजू में है गुलाब जामुन का काउंटर, बहुत फ्रेश गरम गरम और अच्छा गुलाब जामुन है टेस्ट में। फिर मूंग का हलवा था। ये पूरा सैलेड का काउंटर है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कितना वैरायटी है सैलेड का, जो भी आपको चाहिए आप आराम से सैलेड एंजॉय कर सकते हो। बहुत लोग होते हैं जिनको सैलेड पसंद है। ये पास्ता सैलेड भी बहुत टेस्टी था, इसमें बहुत अच्छा लहसुन का फ्लेवर था, स्प्राउट्स का था, ये भी बहुत टेस्टी था। उसके बाद नीचे है कैबेज और कैरेट का रायता है, अचार है। और फिर सामने ये देखिए पूरा बुफे स्टार्ट हो जाता है। आपको जितना चाहिए अनलिमिटेड है, आप जितना राउंड लेना चाहते हो, एक राउंड दो राउंड, आप उतना खा सकते हो, बट उतना आपसे खाया भी नहीं जाएगा। और सबसे पहले तो ये सूप काउंटर था, यहाँ पे जिंजर गार्लिक सूप था, जिंजर सूप था, बहुत टेस्टी था। और हर इसके ऊपर नाम लिखा है, देखिए जिंजर चिकन सूप, बहुत टेस्टी था नॉनवेज में। उसके बाजू में ये है माछी अचारी, ये भी अच्छा था।
एग खड़ा मसाला, ये तो निशु ने ट्राई किया, उनको पसंद आया। आपको जितना चाहिए आप अपने मन से उतना क्वांटिटी लेके खा सकते हैं। तो मैं तो रिक्वेस्ट करूँगी आपको कि पहले थोड़ा थोड़ा सा ही लीजिए, क्योंकि ये स्टार्टर से ही इतना पेट भर जाता है कि मेन को ज़्यादा खाया नहीं जाता है। तो वेस्ट ना हो जाए, उससे अच्छा आप थोड़ा सा लीजिए, बाद में आप वापस सेकेंड राउंड ले सकते हो, बट पहले ही ज़्यादा लेके उसको वेस्ट मत कीजिए। मटन का ऑप्शन था, चिकन दम बिरयानी भी है, जिनको मटन पसंद है उनके लिए भी ऑप्शन था। चिकन दम बिरयानी भी बहुत अच्छा टेस्टी था, चिकन भी बहुत अच्छे से कुक हो गया था। ये वेज हाका नूडल्स था, वेज मंचूरियन था, एकदम गरम गरम है। ये पूरा वेज का सेक्शन था, वेज में पनीर था, पनीर बटर मसाला, ये देखिए यहाँ पे लिखा है पनीर बटर मसाला। फिर कश्मीरी भाजी थी कुछ, वो दूसरा वाला। उसके बाद यहाँ पे दाल है और दूसरा भी एक मिक्स वेजिटेबल जैसा था, बहुत दाल भी बहुत, दाल मखनी भी बहुत टेस्टी था। और उसके बाद यहाँ पे राइस है, इसमें भी दो ऑप्शन है, अगर आपको वेज बिरयानी खाना है तो आप वो ले सकते हो, या तो स्टीम राइस खाना है तो स्टीम राइस भी ले सकते हो प्लेन दाल के साथ खाने के लिए। और उसके बाजू में सूप था, इंडो, उसका भी नाम देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, Indo Asian five treasure soup करके। बहुत अच्छा मिक्स ऐसा सूप था, टेस्ट भी बहुत अच्छा था। और पीछे पीछे देखिए पूरा लाइव किचन है, आपको दिखाई देगा। ये वेज सेक्शन है, बाजू में है नॉन वेज, कोई भी किसी में एकदम मिक्स नहीं हो रहा है, सब सेपरेटली एकदम हाइजीन मेंटेन करके है। यहाँ पे फ्रेश ये कुक करके, इंस्टेंट लाइव कुक करके आपको आगे सर्व किया जाता है और बैक टू बैक देते जाते हैं आपको कंटिन्यूस। ये पास्ता बन रहा है, वाइट सॉस पास्ता है, रेड सॉस पास्ता है, पानी पूरी है, फ्रेश गर्मा गर्म बना के मिलता है। बच्चों को तो पास्ता बहुत पसंद है। उसके बाद हम लोग का स्टार्टर स्टार्ट हो गया। तो ये वेज क्रिस्पी था, बहुत टेस्टी था, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी। वेज कबाब था कॉर्न का, बहुत टेस्टी था। वेज पटेटो था। उसके बाद नॉनवेज आ गया। नॉनवेज में फ़िश में दो ऑप्शन था। फर्स्ट ये देखिए फ़िश है, गरम गरम है, नीचे वो चारकोल रखा है, आप टर्न करते करते गरम कर करके खा सकते हो। चिकन का था, फ़िश का था। ये मैं मेरे फैमिली के साथ आई थी एंजॉय करने के लिए। ये वेज विंग्स है, वेज नहीं चिकन विंग्स है, क्रिस्पी चिकन विंग्स, बहुत टेस्टी था, गरम गरम था। और यहाँ पे देखिए मैं एंजॉय कर रही हूँ मेरे फैमिली के साथ। हमारा गेट टुगेदर पार्टी था, बहुत अच्छा लगा हम लोग को। फैमिली के साथ आप आइए बर्थडे के लिए, एनिवर्सरी के लिए, गेट टुगेदर के लिए, आपको बहुत पसंद आएगा। अनलिमिटेड है। हमने जो पैक लिया था वो सिक्स नाइन्टी नाइन का था। छः साल के ऊपर अगर आपके साथ बच्चे हैं तो उनका पे करना पड़ेगा, छः साल के नीचे है तो कॉम्प्लीमेंट्री है, उनका कोई पेमेंट नहीं करना है। ये है क्रिस्पी कॉर्न, बहुत टेस्टी था, सानू को बहुत पसंद आया। उसके बाद प्रॉन्स भी आ चुका था। ये देखिए प्रॉन्स का साइज़ भी कितना अच्छा खासा है, ऐसे छोटे छोटे नहीं थे, बहुत अच्छा था। फ़िश का ऑप्शन था, चिकन का था, प्रॉन्स का था, बहुत टेस्टी था। उसके साथ हम लोग ने सॉफ्ट ड्रिंक भी मंगाया, अलग अलग कॉक मॉकटेल मंगाया अलग अलग वाला, पीच का, लीची का, ऑरेंज का। सानू के लिए हम लोग ने <laughs> स्ट्रॉबेरी और मिंट वाला कॉम्बिनेशन मंगाया था, वो भी बहुत टेस्टी था, जो सानू को बहुत पसंद आया।
स्टार्टर के बाद हम लोग ने मेन कोर्स भी ट्राई किया, पास्ता ट्राई किया, बहुत टेस्टी था पास्ता वाइट सॉस वाला और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा था। मतलब जो लहसुन का फ्लेवर ना बहुत अच्छा आ रहा था, पूरा वेजिटेबल्स के साथ बना, आप देख सकते हो, बहुत ही टेस्टी था। रेड सॉस पास्ता भी अच्छा है, वाइट सॉस भी अच्छा है। फिर मेन कोर्स का ज़्यादा नहीं खाया गया, इसलिए मैंने थोड़ा सा चिकन बिरयानी लिया है, नूडल्स लिया है, पास्ता लिया है और ये वाटरमेलन का सैलेड बना है, तो बहुत ही टेस्टी था। तीखा था थोड़ा सा क्योंकि इसमें चिली फ्लेक्स डाला है, नमक है, पुदीना है और वाटरमेलन है, बहुत ही टेस्टी लग रहा था। अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। उसके बाद हम लोग ने डेजर्ट ले लिया, जितना भी डेजर्ट अवेलेबल था वो थोड़ा थोड़ा हम लोग लेकर आए, मतलब एक ही प्लेट में हम लोग खाने के लिए फिरनी है, केक है, पाइनएप्पल पाइनएप्पल नहीं, स्टॉ वाटरमेलन है, मूज़ है, गुलाब जाम वगैरह है। तो जो डेजर्ट है वो भी बहुत अच्छा है, आप बहुत एंजॉय करोगे। तो आप ज़रूर अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ आइए, यहाँ पे एंजॉय कीजिए, आपको वर्थ लगेगा आपने जो स्पेंड किया, आपका दिल खुश हो जाएगा सारा। थोड़ा थोड़ा ट्राई कीजिए ताकि आप सब एंजॉय कर सको। स्टार्टर भी बहुत अच्छा था, डेजर्ट भी अच्छा है, मेन कोर्स भी अच्छा है, एम्बियंस भी अच्छा है, सॉफ्ट म्यूज़िक लगाया था। और पीछे आप जैसे देख सकते हो पूरा टेबल्स ना पहले एम्प्टी था, धीरे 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 जैसे जैसे टाइम गया आगे आगे सारे टेबल्स बुक हो गए और पूरा आ, मतलब ये साइड भी और उस साइड भी सारे टेबल्स बुकिंग हो गए थे, सब वेटिंग पर आ गए। तो हम लोग ने तो स्टार्टर, मेन कोर्स, डेजर्ट, ये देखिए सब टेबल फुल हो चुका है, बहुत एंजॉय किया। उसके बाद हम लोग का सिर्फ अभी ना लास्ट में कुल्फ़ी बचा था, तो हम लोग ने सब बहुत अच्छे से एंजॉय किया। वर्थ है आने के लिए, मैं तो आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगी कि आप लोग ज़रूर आइए, फ्रेंड्स के साथ आइए, फैमिली के साथ आइए, बर्थडे, एनिवर्सरी या गेट टुगेदर करने के लिए आइए। मेरे तरफ से तो पूरा टेन ऑन टेन है कि आपको ज़रूर आना चाहिए, एक बार तो विज़िट कीजिए अगर आपने एक बार भी नहीं किया तो। अभी लास्ट में हम लोग ने कुल्फ़ी ट्राई किया, तो दिस इज़ मलाई कुल्फ़ी, ऊपर से चॉकलेट डाला था। उसके बाद हम लोग ने रबड़ी वाला कुल्फ़ी लिया, रबड़ी कुल्फ़ी बहुत टेस्टी था। फिर हम लोग ने केसर कुल्फ़ी ट्राई किया, कुल्फ़ी में हम लोग ने सब वैरायटी ट्राई किया, बच्चों के लिए ओरियो वाला भी है, पान फ्लेवर में भी है, ये पान फ्लेवर में है और इसके ऊपर अच्छे से आपको डेकोरेट करके मिलेगा। तो yes, thank you so very much for watching this video till here. ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप लोग को आज का वीडियो कैसे लगा और ज़रूर आइए Barbeque Nation और एंजॉय कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Thank you so much for watching this video.